अपना मेन स्ट्रीम मीडिया है, मैं उसको लगभग दो से ढाई साल पहले बॉयकॉट कर चुका हूँ। ये सरकार तानाशाही, इसके हुक्मरान जो ऊपर बैठे हैं वो तानाशाही पर ही जीते हैं। जातिवाद जो है उनका सबसे बड़ा एजेंडा रहा है। पहले खुल के होता था, आज छुप के होता है। मेन स्ट्रीम मीडिया आज की डेट में दो चेहरे लेके बैठी है, ठीक है, जिसमें कि मेन स्ट्रीम में उनको चलाना है तो उनको खाली पैसा चाहिए।
और सिख हमेशा जो है लोगों के लिए लड़ता है। वो लोग जिनको यहाँ बैठने नहीं दिया गया, दरी बिछा करके दिल्ली की सड़कों पे मारा पीटा गया, आतंकवादी बोला गया, सारे हमारे साथ इस दरी पे बैठे हैं आज।
अब ये कह रहे हैं कि ये किसान बैठे हैं।
कि लाठी चलाने की तो यहाँ भी उन्होंने बहुत कोशिश की।
केवल पत्रकार नहीं डरा हुआ है, पूरा समाज डरा हुआ है।
जी जब 2014 में आए थे तो हमको हिंदू बनाया था, हमें नहीं पता थी कि हम किसान हैं, समझ नहीं पाए कि हिंदू राष्ट्र बनने से मुझे लाभ क्या होगा।
नहीं, मीडिया तो हथियार है, लेकिन सरकार अपना जाल बिछाना चाहती है, लोगों के बीच भूख, भय और भ्रम फैलाकर। रिलायंस का नारा है कर लो दुनिया मुट्ठी में, किसानों ने कहा हम नहीं आने वाले आपकी मुट्ठी में।
किसान आंदोलन में लगातार किसानों की मौत हो रही है। 40 दिन होने वाला है, 40 से ज़्यादा किसानों की मौत हो चुकी है। मीडिया इस आंदोलन को दिखा नहीं रहा है, जो टीवी और अखबार है वो दिखा नहीं रहा है, इसलिए उसकी इंटेंसिटी पता नहीं चल रही है। लेकिन SOCIAL MEDIA की वजह से भी लोग इस आंदोलन से जुड़ रहे हैं और जो किसान नहीं भी हैं वो भी समर्थन करने आते हैं। दो ऐसे ही शख्स मेरे साथ हैं, उनकी बातें मुझे अच्छी लगी, मैं उनसे बात करता हूँ। क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम उदय गिरी।
गिरी साहब, आप क्या करते हैं?
मैं आईटी प्रोफेशनल हूँ।
तो आप क्यों इस आंदोलन से जुड़ाव महसूस करते हैं?
आंदोलन से जुड़ाव इसलिए है क्योंकि ये हर इंसान के घर से जुड़ा हुआ आंदोलन है। ध्यान से समझेंगे तो बात सिर्फ किसान की नहीं है, तकलीफ़ में सभी हैं। ये दिल्ली एनसीआर में अपने घरों में बैठ के, टीवी पे बैठ के जो आंदोलन आंदोलन देखा जा रहा है, काफ़ी वो नहीं है। कहीं ना कहीं मेरे घर में अगर आज की डेट में किसान अगर यहाँ बैठा है और अगर ये तय कर ले आने वाले समय में कि भैया हम जो है अपने लिमिट का अनाज उगाएंगे और अपने लिए रखेंगे, तब पता चलेगा कि यहाँ अनाज नहीं मिलने वाला, तब तकलीफ़ें होंगी।
टीवी अखबार देखने के बाद क्या लगता है आंदोलन के बारे में, क्या परसेप्शन बनता है कि ये लोग अच्छे लोग नहीं है, KHALISTANI, पाकिस्तानी और सरकारी विरोधी लोग हैं?
मैं जो आ, अपना मेन स्ट्रीम मीडिया है मैं उसको लगभग दो से ढाई साल पहले बॉयकॉट कर चुका हूँ। मेरी मेरे घर में आज की डेट में मेन स्ट्रीम मीडिया चलता ही नहीं है। मैं SOCIAL MEDIA के सेलेक्टिव कुछ चैनल्स हैं जिनके ऊपर मैं के विश्वास रखता हूँ, जिसमें कि आपका चैनल।
लेकिन लेकिन आप जिस समाज से आते हैं, खासकर ब्राह्मण समाज का मैं SOCIAL MEDIA स्टडी करता हूं, तो वो सब के सबको लगता है कि ये सब प्रोपेगेंडा है, CONGRESS की पॉलिसी है और ये किसान ही नहीं है, वो उनके जो मोदी जी के जो हार्डकोर समर्थक है उनकी ये राय है।
जी, पहली बात तो ये कि राजनीतिक पार्टी कोई भी हो, जब वो सत्ता में होगी तो उसके लिए पाप पुण्य हो जाता है और जब दूसरी पार्टी सत, जब सत्ता में आती है तो उसके लिए फिर जब वही पुण्य पाप में बदल जाता है। दोगली राजनीति।
नहीं, बहुत सारी पार्टियाँ सत्ता में होती है लेकिन इस तरह से रिजिड नहीं होती है। वो बात करती है सरकार से। किसान आंदोलन इससे पहले भी होते रहे हैं, सरकार बात करती रही है, सरकार क्यों नहीं बात कर रही?
सरकार, क्योंकि ये गूँगे और बहरों की सरकार है, ये सरकार तानाशाह है। ये सरकार तानाशाह, इसके हुक्मरान जो ऊपर बैठे हैं वो तानाशाही पर ही जीते हैं। जातिवाद जो है उनका सबसे बड़ा एजेंडा रहा है। पहले खुल के होता था, आज छुप के होता है।
तो क्या कहेंगे उनके समर्थकों को जो खासकर जनरल कैटेगरी के हैं, ब्राह्मण समाज के ज्यादातर समर्थक है BJP RSS?
आज की डेट में पिछले कुछ सालों, अगर मैं पाँच से आठ सालों के पीछे चला जाऊं तो हमारे राजनेताओं ने मिलेनियल, जिस जनरेशन से मैं आता हूं, मुझे मुझे मूर्ख बनाया डेटा के ऊपर, ठीक है। तो जब तक मुझे कम्पीट करना है ग्लोबल लेवल पे, मुझे जातिवाद से बाहर आना पड़ेगा। तो इससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए कि मैं ब्राह्मण हूँ या किसी निचली जाति से आता हूँ। जब तक ये भेद खत्म नहीं होगा तब तक ये लड़ाइयाँ और ऐसे आंदोलन होते रहेंगे।
लेकिन आप तो अभी भी निचली जाति कह रहे हैं, इसका मतलब कोई ऊंची जाति है?
नहीं, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये ढर्रा बनाया गया है और इसी पे ये राजनीतिक पार्टियां अपनी रोटी सेकती हैं और सेकती रहेंगी।
अच्छा, आप ब्राह्मण परिवार से हैं, क्या बताया जाता है कि आप लोग श्रेष्ठ हैं, महान हैं, आपका धर्म महान है, बाकी सब लोग गड़बड़ है?
आ, मैं आ, जब से मैंने अपनी अपना होश संभाला है, मैं कॉन्वेंट से पढ़ा हूँ, ठीक है। कॉन्वेंट के अंदर में मेरे लिए सभी बराबर थे। क्यों? क्योंकि मैंने हर कम्युनिटी के साथ में पढ़ाई की है।
अरे ज़्यादा पढ़ा लिखा जनरल कैटेगरी का आदमी ज़्यादा महीन जातिवादी होता है। आजकल पता है जातिवाद कहाँ है पंडित जी? सुनिए ना, मेरे पिताजी मजदूर हैं, गांव में रहते हैं, उनको जाके आप कुछ कहिएगा तो दो थप्पड़ घुमा के रख देंगे।
देखिए, हाँ। जी,
अब जो जातिवाद है वो मीडिया, जुडिशियरी, ब्यूरोक्रेसी, जो पावर सेंटर्स हैं ना, वहाँ पर जातिवाद है।
ठीक बात, ठीक है।
जाति के हिसाब से जज रखे जा रहे हैं, जाति के हिसाब से प्रोफेसर रखे जा रहे हैं, जाति के हिसाब से मंत्री बनाए जा रहे हैं।
ये
कोई दलित चार बार एमपी बनता है ना, उसके बाद भी सोशल जस्टिस मंत्री बनता है, और निर्मला सीतारमन एक बार में फाइनेंस मिनिस्टर बन जाती है।
ये इंसानी फितरत है, ठीक है। जब मैं भारत की बात करता हूँ तो ये एक इंसानी फितरत है कि जो सत्ता में रहेगा, जिसके हाथ में पावर होगी, वो कहीं ना कहीं दबाने की कोशिश करेगा, ठीक है। और हमारे यहाँ की हायरार्की, पॉलिटिकल हायरार्की ऐसी है जिसके अंदर में कि गेम ही सारा वो जातिवाद का है।
मीडिया के बारे में आपकी क्या राय है?
मेन स्ट्रीम मीडिया आज की डेट में दो चेहरे लेके बैठी है, ठीक है, जिसमें कि मेन स्ट्रीम में उनको चलाना है तो उनको खाली पैसा चाहिए, और पैसा चाहे एडवर्टाइजमेंट से लें, चाहे अपने ऊपर के आकाओं से लें।
आपको लगता है मीडिया मीडिया जो सरकार के साथ में है उसकी वजह सिर्फ पैसा है?
जी बिल्कुल पैसा है।
तो मुख्यमंत्री तो MAYAWATI भी थी, वो भी पैसा देती थी, उसके साथ तो मीडिया नहीं था।
नहीं नहीं, कहीं
मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे, उनके पास भी पैसा था, उनके पास मीडिया क्यों नहीं था?
देखिए, सीधी सी बात है, मौके के ऊपर में चौका मारने वाली बातें होती है जिसके अंदर
अरे भाई, मनमोहन सिंह की खूब आलोचना हुई है इस देश में, उनकी तो मतलब उनकी जितनी आलोचना हुई है मीडिया ने आज तक किसी की आलोचना नहीं की है।
देखिए, मैं मैं मनमोहन, आपने मनमोहन सिंह जी की बात कर दी, मनमोहन सिंह जी जैसा प्रधानमंत्री हमें मिलना बड़ा मुश्किल है। क्यों? क्योंकि
मैं बता दूं आपको, मैं मैं पत्रकारिता का छात्र रहा हूं, मैंने पंद्रह साल नौकरी की है। अगर आपको लगता है कि इस देश की मीडिया सरकार के साथ सिर्फ पैसे की वजह से है तो आप बहुत गलत फहमी में हैं।
इस देश में एक जाति विशेष और धर्म विशेष की सरकार है, एक विचारधारा विशेष की सरकार है, जो चाहती है कि इस देश में बाकी जो भी लोग हैं उनके रंग में रंग जाएं या वो उस रंग को खत्म कर देंगे। मुसलमानों का आंदोलन होता है तो उसको आतंकवादी कहा जाता है, दलितों का आंदोलन होता है तो गोलियां चलती हैं, बारह लोगों की मौत होती है, मुसलमान बीस लोग गोली मारे गए थे। मुसलमानों की तो ये हालत कर दी गई थी इस देश में कि वो चिकन लेके जाता था तो कहते थे कि बीफ है। लेकिन इस बार इस किसान आंदोलन को भी ये करने की कोशिश हुई है, मीडिया अभी भी लगी हुई है, लेकिन किसानों ने जो समझ दिखाई है, जो तत्परता दिखाया है, चालीस दिन में उन्होंने एक खरोंच तक किसी को नहीं लगने दिया है, किसी महिला के साथ दुर्व्यवहार नहीं हुआ, यहाँ तक कि किसी पत्रकार के साथ भी कोई दुर्व्यवहार नहीं हुआ है। और चूंकि इनकी ताकत बहुत ज़्यादा है, इनको समर्थन मिल रहा है और जाति और मजहब का जो बैरियर था उसको भी इन्होंने तोड़ा है और इस वजह से इनको समर्थन मिल रहा है। मैं फिर कह दूं, मीडिया अगर इस सरकार के साथ है तो उसकी सबसे बड़ी वजह है धार्मिक कट्टरता। RSS की जो विचारधारा है उसी विचारधारा के लोग मीडिया हाउसेस में बैठे हुए हैं, उसमें सिर्फ एक जाति और एक धर्म के लोग बैठे हुए हैं और इस वजह से वो सरकार के साथ हैं। अगर पैसे के लिए मीडिया काम करती तो फिर MAYAWATI भी मुख्यमंत्री होती है, लालू यादव भी मुख्यमंत्री होता है, सिख समाज के लोग भी प्रधानमंत्री हुए हैं, लेकिन मीडिया उनकी आलोचना करेगी। तब मीडिया ईमानदार हो जाती है जब उसे कोई गैर सवर्ण और गैर वैदिक लोग मिलते हैं। ये बात इस देश को समझना पड़ेगा कि इस देश की जो सबसे बड़ी समस्या है वो जाति के नाम पर जो शोषण होता है और धर्म के नाम पर जो बंटवारा है। एक ऐसी महिला है जो मुझसे बात करने आई थी, आपका क्या नाम है?
गगनीत कौर मेरा नाम है।
तो आप तो सिख समाज से हैं।
बिल्कुल, दिल्ली से ही हूँ मैं और मैं दिल्ली से ही हूँ। और इस आंदोलन में हम, मेरा लगातार हम हफ्ते में दो से तीन बार आते हैं। आज न्यू ईयर था तो हमारे जो किसान अगुए हैं उनकी अपील थी कि हर व्यक्ति अपना जो न्यू ईयर सेलिब्रेट करने इधर उधर जाते हैं वो इधर उधर ना जाएं, किसानों को सपोर्ट करने आए। तो हम सपोर्ट करने के लिए आए हैं।
सोचिए, मेरे पास कई सारे स्क्रीनशॉट मैंने रखे हुए हैं। जब ये आंदोलन शुरू हुआ तो इसको पहले कहा गया कि ये PUNJAB के सिखों का आंदोलन है, धमकियां तक लिखी गई। तो सरकार के समर्थक थे, उन्होंने लिखा कि चौरासी का सीन दोहरा दिया जाएगा, इस तरह की धमकियां दी गई। लेकिन धीरे-धीरे सिख समाज के लोगों ने इस आंदोलन में, सिख आंदोलन नहीं है ये, हाँ सिखिज्म का कंसेप्ट है, गुरु नानक साहब का कंसेप्ट है कि सब बैठो, खाओ, लंगर छको और घर जाओ। उनका भाईचारा है, उनकी समानता है। लेकिन ये आंदोलन हर जाति धर्म, बुद्धिस्ट लोग भी बैठे हुए हैं, सिख समाज के भी लोग हैं और हिंदू, मुस्लिम, दलित, पिछड़ा, सबका सहानुभूति मिल रहा है। इसलिए सरकार बातचीत करने के लिए मजबूर हुई। अगर ये सिर्फ सिखों का आंदोलन होता तो सरकार कोई और रवैया अपनाती, लेकिन करने की कोशिश की गई थी। मैं फिर कह रहा हूँ, किसान आंदोलन को समझिए। अगर आप स्टूडेंट हैं, अगर आप, आप मीडिया के छात्र हैं या मीडिया पढ़ते हैं, न्यूज नूर न्यूज़ रूम में बैठ के बड़े-बड़े जो एंकर हैं वो जानबूझकर इस आंदोलन को मैनिपुलेट कर रहे हैं। अब वो कह रहे हैं कि ये आंदोलन नहीं, ये आयोजन है, मतलब उनको इनके खाने से प्रॉब्लम है, इनके कपड़ों से प्रॉब्लम है। तो पिछले छः साल में लगातार किया गया। मैं मान्यवर कांशीराम साहब की एक लाइन कोट करूंगा, मैं उनको बहुत बड़ा सोशल साइंटिस्ट समझता हूँ। PUNJAB की धरती में पैदा हुए हैं, पूरे नौकरी करते थे, वैज्ञानिक थे, फिर उन्होंने आ, वो वैज्ञानिक थे, PUNJAB में पैदा हुए, वैज्ञानिक थे, यूपी में राजनीति की एक बड़ी पार्टी खड़ी कर दी। मुझे वो तस्वीरें याद है जब टिकैत साहब का एक बड़ा आंदोलन था किसानों का, उस मंच पर देश के दो दो पूर्व प्रधानमंत्री सवार थे, चाहे वो चंद्रशेखर हो चाहे वो देवगौड़ा साहब हों, वो दोनों उस मंच पर दिखते हैं, कांसीराम दिखते हैं। तब किसानों को इस तरह से बैरिकेड नहीं किया जाता था, तब किसान सीधे इंडिया गेट जाता था। अन्ना का आंदोलन हो रहा था, आप जंतर मंतर पर बैठ सकते थे, लेकिन इस देश की जनता ने बहुत बड़ी गलती की है, मुझसे हो सकता है पिटाई हो जाए मेरी। इस देश की जनता ने जाति के आधार पर पिछले छः साल में जितने आंदोलन हुए उसको जाति और धर्म के आधार में उसका विरोध किया है। टीवी वालों ने परसेप्शन फैलाया, मुसलमानों के आंदोलन को आतंकवादी कहा और उसको लोगों ने मान लिया। बड़ा तबका जो हिंदू धर्म का था वो मान लिया, सिख तब भी लंगर खिला रहे थे। दलितों का आंदोलन हुआ, कोर्ट तक ने उसके पक्ष के खिलाफ में फैसले दिए। लेकिन पहली बार इस आंदोलन को किसान का नाम दिया गया है। मेरे जैसा पत्रकार, मीडिया वाले भी अब समझ नहीं पा रहे कि इस आंदोलन को तोड़ा कैसे जाए। फिलहाल वो सफल नहीं हो पा रहे हैं, सरकार जरूर घुटनों पर है, लेकिन बहुत नुकसान हो रहा है, देश को नुकसान हो रहा है, लोगों की मौतें हो रही है, लेकिन किसान के लिए कोई रास्ता नहीं बच रहा है। ये मेरी निजी राय है, मैं फिर कह रहा हूँ, अगर मजबूत सरकार आप चुनेंगे तो आपके पक्ष में फैसले नहीं होंगे। 412 सांसद की सरकार थी राजीव गांधी की, उसमें भी इस तरह के घटनाएं हुई हैं, कत्लेआम हुआ है। जब भी इस देश में मजबूत सरकार के नाम पर जो कहता है ना, इसलिए कांसीराम कहते थे कि जो गठबंधन की सरकार होती है वो जनता के हित में फैसला लेती है, क्योंकि उसको डर होता है जनता का। अब तो खैर ईवीएम के बारे में लोग कहते हैं, मैंने बहुत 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 सारी बातें कह दी, कुछ लोगों की भी राय लूँगा। तो आप आपको आजकल तो हो ही रहा है कि हम जाति के आधार पे, धर्म के आधार पे आंदोलन को देखते हैं। जब मुसलमानों का सी एन आर सी प्रोटेस्ट चल रहा था उस समय भी आपको लगता था कि ये एक, एक धर्म की आंदोलन
सर देखिए, वो सीए और एनआरसी जो था ना, वो कॉन्सेप्ट ही अलग था सर। वो आज तक जितने भी लॉज पास किए हैं हमारे प्रधानमंत्री जी ने, हमने कभी किसी प्रोटेस्ट, कभी किसी लॉ का हमने विरोध नहीं किया या कुछ नहीं किया। जब विरोध हुआ तो वो इस तरीके से हुआ था कि वो उसको आ,
मन तो इसी से बढ़ गया ना मैम। कल जब ट्रेन बेच रहा था तो आप नहीं बोले, आज आपके जमीन पर नजर है।
तो बिल्कुल सर, उनको यही बात का ओवर कॉन्फिडेंस हो चुका है कि हम जो भी लॉ बनाएंगे।
तो लगता है ना कि गलती हुई, मुसलमानों के खिलाफ जब कानून बना था, अगर हम सब खड़े होते तो किसानों के खिलाफ कानून नहीं बनता।
पर सर किसानों के साथ तो हमेशा से धक्का होता आ रहा है ना, किसानों को तो झूठे झूठे वादे करके सरकारें जीता जीत
क्या लग रहा है, सो हम लोग बट गए थे, सरकार इसका फायदा उठा रही है। सरदार जी
देखिए, उसमें भी हमारी गलती हुई और उसमें PUNJAB के हमारे सिखों ने आके लंगर लगाया तो वहाँ उनको भी आतंकवादी बोला गया, उसमें भी हम लोग आए थे। और सिख हमेशा जो है लोगों के लिए लड़ता है। सूरा सो
गलतियां हुई है, हम लोग आपस में बटे थे, सरकार के मन नहीं तो 40 दिन से आप लोग सड़कों पर बैठे हैं, पूरा देश की सहानुभूति मिल रही है,
बिल्कुल धर्म के नाम पे
सर जो बटे थे वही मिल रहे हैं आके।
सरकार भाई साहब बात ही नहीं कर रही है।
इस आंदोलन में हर हर एक वो लोग जिनको यहाँ बैठने नहीं दिया गया, दरी बिछा करके दिल्ली की सड़कों पे मारा पीटा गया, आतंकवादी बोला गया, सारे हमारे साथ इस दरी पे बैठे हैं आज। आज पूरा देश एक हो चुका है।
जोर तो दिया आप लोगों ने, जोर दिया है, सरकार दबाव में भी है।
जी जी।
आगे क्या लगता है, इस तोड़ने की तो कोशिश हो रही है,
तोड़ने की कोशिश नहीं। ये सर ऐसा है ना, ये किसी एक वर्ग का आंदोलन नहीं, ये पूरे जनमानस का जुड़ा हुआ मसला है।
नहीं, हम लोग ऐसी बात कर रहे थे पहले की बातों पर, आप लोग बुरा मत मानिए कि पिछले छह साल में जो आंदोलन हुआ उसको तो बांट दिया गया था ना, किसी कभी किसी जाति का आंदोलन है, कभी किसी धर्म का आंदोलन है, और हम सब लोग मजे ले रहे थे टीवी पर बैठ के।
बिल्कुल बांटा हाँ जी।
जी तो जब बटे थे तभी तो ये नौबत आई है, ना बटे होते नौबत नहीं होती।
सरकार के मन से डर खत्म हो गया, उसको लगा कि हम बांट देंगे लोग।
हाँ बांट देंगे।
कोशिश तो आप लोग को भी बांटने की हुई थी,
वही थी, अब एक है तो अब उनको फिर परेशानी है, फिर एक क्यों हो गए, हम फिर तोड़ रहे हैं, फिर टूट जाए कैसे ना कैसे टूटे।
नहीं अब तो मामला आगे बढ़ गया। आप लोगों ने
है ही नहीं ना, टूटना तो है ही नहीं। हम लोग ने, हम लोग एक हो गए हैं, एक ही रहेंगे और अपना हक जो है वो लेके जाएंगे।
तो सर सारे ही सारे ही लोग एक मंच पर आ गए हैं। आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कोई भी राजनीतिक बात, कोई एक भी बंदा आपको राजनीतिक बात करता हुआ नहीं
क्या राजनीतिक बात करने में क्या बुराई है मैम? इस देश में सारा काम ये राजनीति। अच्छा ये अच्छा सुनिए सुनिए सुनिए, अरे मैम आप टीचर हैं, बिना राजनीति के बिल वापस हो जाएगा क्या ये?
और सर राजनीति तो लोग डरते हैं सर, वो अच्छी राजनीति करनी चाहिए ना। उस
बिना वोट के डर से सरकार डरती है क्या?
नहीं डरेगी,
अगर बिल वापस नहीं होगा तो आप क्या करेंगे? नहीं सरकार बना देंगे।
बिल्कुल बनाएंगे
जो किसान है, किसान से क्यों डर रहा है? इनके हाथ में बंदूक है, तोप है, वोट है।
किसान हमें जो है
नहीं मानेंगे अगली बार सरकार बदल के फिर नया बिल ले आएंगे।
बिल्कुल सर, हम जोड़ेंगे इस पूरे हिंदुस्तान के जो हमारे नेतागण हैं, जो धरती से जुड़े हुए हैं, उनको जोड़ेंगे। और किसान किसान
जुड़ा हुआ अरे सर मैं गांव-गांव घूमता हूं ना, आप लोग के समर्थन में लोग हैं, बस फर्क इतना है कि उसको दिखाया नहीं जा रहा है, तो एक एक वेव नहीं पैदा हो रहा है।
हाँ दिखाया नहीं जा
टीवी अखबार में इतनी ताकत होती है ना कि वो तिल का तार बना दे और ताल
सर आप अभी मीडिया की बात कर रहे थे ना
आज यहाँ पे आज यहाँ
को तिल कर दे।
ना
पे ऑल इंडिया स्टूडेंट यूनियन के लोग आए हैं, छात्र जुड़ गया है, हिंदुस्तान के सारे लोग आ रहे हैं।
मेरा सवाल इतना था, आप लोग बुरा मत मानिएगा कि शुरुआत में हम लोगों से गलती हुई है, हम लोग जाति धर्म में बंट गए, सरकार ने उसका फायदा उठाया।
फायदा उठा, बिल्कुल उठाया।
सर वही तो उनका वो था ना, मसला ही यही था, बांटना ही था उन्होंने छह साल में।
सर एक, एक मैं कहना चाह रहा हूँ इसमें कि हमें पहले इन्होंने जातियों में बांटने की बहुत कोशिश की, जब उनको किसी भी तरीके से लगा हम जातियों में नहीं बट रहे, तब इन्होंने अब ये क्या कह रहे हैं पता आपको? अब ये कह रहे हैं कि ये किसान बैठे हैं। अब इनको ये कहना पड़ा मजबूरी में।
पहले तो खालिस्तान था,
पहले खालिस्तान था, पहले पंजाबी था, पहले सरदार था, सिख था, ये सब इनको खालिस्तान बता दिया, सब कुछ बता दिया गया।
हाँ सिख था,
लेकिन जब जब चारों तरफ से लोग आ गए, हरी टोपी वाली भी आ गए, गमछे वाले आ गए, सारी गाड़ी वाले भी आ गए, तो जब इनको लगा ना, तो अब
जाली वाले भी आ गए, तो योगी जी को तो आप लोगों ने पगड़ी भी बंधवा दिया है।
हाँ, तो अब उनको मज
सरकार डर तो रही है, लेकिन अभी अभी बहुत लंबा चलेगा।
अब अब मैं बता रहा हूँ, अब उन्होंने एक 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 चीज दी है कि किसान है। अब ये किसान कैसे ढूंढ रहे हैं? इनको जींस वाले किसान अच्छे नहीं लग रहे, कोट वाले किसान अच्छे नहीं लग रहे। अब ये ढूंढ रहे हैं कि किसान कोई आदिवासी टाइप पत्ता लपेटे हुए।
मेरा एक इतना सवाल, देखिए मैं आप लोग के आंदोलन, मुझे लगभग लोग जानते हैं, मैं आपके आंदोलन को तीस दिन से कवर कर रहा हूँ, मैं तो छः साल से जेल के बाहर अंदर होता रहता हूँ।
हम लोग हम देखते हैं आप
आप एक बात बताइए कि गलतियां हम लोगों से हुई है कि नहीं, कि हम लोग आपस में बटे होते।
गलतियां
मनमोहन सिंह जब प्रधानमंत्री थे तो आंदोलन होता था तो देश का आंदोलन था, है ना? MAYAWATI भी मुख्यमंत्री रही, अखिलेश भी रहे, आंदोलन होता था तो बिहार यूपी का आंदोलन था। <clears throat> BJP के खिलाफ आंदोलन होता है तो कोई मुसलमान का आंदोलन कहता है, कोई दलितों का आंदोलन कहता है। तो बटे तो थे ना, हम ही लोग थे ना वो, टीवी पर हम ही लोग मजे ले रहे थे ना।
बिल्कुल, इस आंदोलन को भी उन्होंने बांटने की कोशिश की। पहले जब आंदोलन शुरू हुआ तो यहाँ पर सिख समाज की ज़्यादा तादाद आई, तो सबसे पहले जो उनका हथियार है,
तो मार सबसे पहले उन्हीं पर पड़ी है तो आएंगे ही।
जो हथियार है उनका बांटने का कि कभी सिख में बांट दो, कभी मुसलमान में बांट दो, कभी दलित में बांट दो, वो फिर बांटने की इन्होंने कोशिश की।
अच्छा, बांटने वाले की देखिए, मैं तो हर, चाहे सिख दंगा हो, चाहे गोधरा दंगा हो, चाहे दलितों की हत्या हो, मैं तो जानता हूँ लाठी चलवाता कौन है। आप लोग को पहचान है कौन चलवाता है?
नहीं, ऐसा है कि लाठी चलाने की तो यहाँ भी उन्होंने बहुत कोशिश की, यहाँ चली नहीं, क्योंकि यहाँ पर क्या हुआ कि जो भी चाहे नौजवान आया, चाहे जो भी बुजुर्ग आया, सब किसान आया। और क्योंकि किसान के खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिशें कर चुके हैं और किसान ने उस साजिश को समझा, और जब समझा तो उसके बाद इकट्ठा होकर किसान आया। मैं एक बात और कहना चाहता हूँ, क्योंकि आप कवर कर रहे हैं, आप एक अच्छे और बड़े पत्रकार हैं, आप सच कहने की हिम्मत रखने वाले पत्रकार हैं। हम आपकी पहली बात तो यही चैनल पे मैं आपको धन्यवाद करना चाहता हूँ।
मेरा काम है, कोई मैं एहसान नहीं।
नहीं नहीं नहीं, एहसान इस वक्त में आप एहसान कर रहे हैं समाज पर, इस वक्त में, क्योंकि इस वक्त इस वक्त ये ना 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 ना, इस वक्त में
अरे नहीं साहब, मैं अपने काम के प्रति ईमानदार हूँ।
इंडिविजुअल लोग बहुत कम रह गए हैं सर, सब तो यही है कि एजेंडा चलाना है।
सच सच कहने वाले लोग टिप्स पे नहीं मिल रहे हैं, इसलिए हमको कहना पड़ेगा।
अरे इसलिए ना सुनिए, इसमें आप लोग की गलती है, सच कहने वालों को आप लोगों ने साथ छोड़ दिया है भाई।
ऐसा ऐसा है, ऐसा है
सर लोग कंफ्यूज हो गए ना कि ये सच बोलेंगे।
हाँ, गलती आप लोग जाति धर्म में बटे हुए हैं,
ना,
सर ये
लोग हैं कि सच
मानिए।
छोड़ा, ये साथ
और सुनिए, जो डरा हुआ, जिस देश का पत्रकार डरा हुआ होता है ना, उस देश की जनता, उस देश का सरकार तानाशाह हो जाता है। हम पत्रकार कह तो रहा हूँ, हम लोग सब डरे हुए हैं भाई।
पत्रकारों ने डरा दिया ना भैया, पत्रकारों ने डरवा दिया।
आप सच दिखा रहे हैं। सर नहीं नहीं,
समाज भी डरा हुआ है, केवल पत्रकार नहीं डरा हुआ है, पूरा समाज डरा हुआ है।
पत्रकार
पता है, हरतोष बल, सुनिए मैं बता रहा हूँ, सुनिए ना, अरे रुके ना मैम, अरे रुके ना, पता है एक सेकंड रुके, अरे रुके भाई, पता है कि आप लोग को जानकारी के लिए बता दूं, हरतोष बल जाट समाज के थे, उनकी नौकरी चली गई।
आप सच दिखा रहे हो आप लोगों के बीच में बात कर रहे हो।
अभी the wire का एडिटर हुआ करते थे, द हिंदू के एडिटर, उनकी नौकरी, ये सरकार जब आई थी ना तो उन तमाम पत्रकारों को नौकरी से निकलवा दिया गया और चैनल खरीदवाया गया। आप लोग को है जानकारी अंबानी अडानी ने कितने चैनल खरीदे हैं?
सर आप ग्राउंड रियलिटी दिखा रहे हो ना,
कह रहे हैं ना, वही कह रहे हैं।
मीडिया हाउसेज हैं सर, जैसे कि ZEE MEDIA सर, वो पंद्रह दिन से एक ही न्यूज़ चला रहा है कि इनकी फिफ्टी परसेंट मांग मान ली है, ये सब मतलब आ, मतलब फंडिंग, फॉरेन फंडिंग हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है।
आपके नेता भी तो गलवैया करते हैं, देखा आप लोगों ने वीडियो?
तो गलती उनकी है ना सर।
एक बात आप
सर किसान मरे, उन्होंने एक एक दिन न्यूज़ नहीं चलाई सर, डीएनए में
न्यूज न्यूज चला, मैं बता रहा हूँ क्या हुआ, हेडलाइंस कैसे होता है। विज्ञान भवन में मीटिंग हुई, सारे पत्रकारों को कहा गया कि अब आप कहिए कि दो कदम सरकार ने बढ़ा दिया, दो कदम किसान आगे बढ़ाए, मतलब दो बिल मान लिए, अब तुम घर जाओ।
ये धोखा है, ये धोखा है।
सर उन्होंने स्पेसिफिकली बोल दिया है कि एमएसपी पे नहीं मानेंगे, वो कह रहे हैं कि मतलब पचास साल से ऐसी कोई व्यवस्था है नहीं सर, पचास साल से नहीं है, अब तो होनी चाहिए ना, पहले ये तीन कानून नहीं थे।
अरे क्या नाम है, नाम बताओ।
सर राहुल नाम है मेरा, राहुल चौधरी।
राहुल चौधरी, मुझे ये बात बताओ, आप पहले जब मुसलमान का दलितों का आंदोलन होता था तो मजा आता था ना, जब डंडे चलते थे, अब कैसा लग रहा है?
हाँ मजा आता था सर, मजा आता था, गलती है, मैं मानता हूँ गलती है सर। एक्चुअली मीडिया ने ये दिखा दिया कि जो एंटी सीए मतलब जो, जो कर रहे हैं प्रोटेस्ट वो मतलब पाकिस्तानी है, पाकिस्तान से फंडिंग हो रही सर स्पेसिफिक मीडिया हाउस
अच्छा सुनो, आज किसानों के सुनो तो भाई, आज किसानों की ज़मीन जा रही है, सबको पता है ज़मीन चली जाएगी, आप लड़ रहे हैं ना? जिसको ये कहा जा रहा है कि तुम साबित करो कि तुम नागरिक हो, वो क्या करेगा बेचारा? वो भी तो धरना प्रदर्शन करेगा ना।
सर वो नहीं कर पाएगा साबित नहीं कर पाएगा।
नहीं, इस बात की गलती मैं भी मानता हूँ।
उसको मुसलमानों के साथ तो कानून बना दिया गया कि भैया तुम मुसलमान हो तो पहले सर्टिफिकेट लेके आओ।
मदद होनी चाहिए।
हाँ ये गलत है।
अब वो क्या करेगा? उस आपकी तो ज़मीन जा रही है, उसका तो देश से जा रहा था, तब तो आपको मज़ा आ रहा था।
जी जी जी। हाँ ये गलती है मानता हूँ लेकिन सर गलती का पछतावा मतलब पछतावा भी होता है।
अब लेकिन लेकिन किसान किसान आंदोलन ने एकजुट कर दिया है।
पछतावा करने आए हैं पछतावा करने आए हैं किसान परिवार से हैं किसानी नहीं करते बट सर एजुकेटेड लोग हैं।
इस गलती का भाई साहब मैं भी मैं भी मानता हूँ, इस गलती का मैं भी मानता हूँ कि हम सबसे पहले हमारे मोदी जी जब 2014 में आए थे तो हमको हिंदू बनाया था।
उसी गलती का खामियाजा है ये, उसी गलती का।
हमें नहीं पता थी कि हम किसान हैं, मजदूर हैं, एक बहुत बड़ा तबका है।
नहीं, हम भारतीय हैं भाई, सबसे पहले इंडियन है।
भारतीयों में उन्होंने बांट दिए थे सब, भारत तो रखा ही नहीं था।
पहले तो मैं भारतीय हूँ।
तो ये बात मैं हाँ आज आज जब सर
वो कहते हैं ना कि हम हिंदू राष्ट्र बना देंगे ये हिंदू के लिए बहुत बड़ा बड़ा फंडा है। उन्होंने यहीं से बांटा। आज तक एक बताइए कभी विकास पे उनका कोई आ, कोई कोई भाषण आया हो हमेशा उन्होंने कहा कि हम हिंदू राष्ट्र बना देंगे।
हिंदू राष्ट्र में सिख बाधा है।
सबसे बड़ी दिक्कत है ये।
हिंदू राष्ट्र में सिख बड़ा बाधा है।
हिंदू राष्ट्र कहने से हम लोग सारे लोग बढ़ जाते हैं। जब हिंदू राष्ट्र की बात
हिंदू
सर धर्म से अगर देश बनता है ना
आती है।
हिंदू राष्ट्र इस देश में तभी बनेगा जब या तो संविधान खत्म हो जाए या सिख खत्म हो जाए।
सर
वो तो सही है लेकिन उन्होंने हमेशा हम लोगों को बरगलाने के लिए हमेशा कहा हिंदू को बरगलाने के लिए हमेशा कहा कि हम हिंदू राष्ट्र बना देंगे।
सर धर्म से देश
समझ नहीं पाए, समझ नहीं पाए कि हिंदू राष्ट्र बनने से मुझे लाभ क्या होगा।
जी जी जी। नहीं क्या विकास होगा?
अब ये हमें समझ आया है कि ये कुछ नहीं कर सकते,
ये ये साला यही समझ नहीं आता यार।
सर धर्म के नाम से देश बनते हैं ना अगर धर्म के नाम से देश बनते हैं हमारे सामने एग्जांपल है सीरिया कुवैत वहाँ पे क्या हो रहा है सर?
सिर्फ़ हमें भटका सकते।
ईरान वहाँ पे क्या हो रहा है? आप देख सकते हैं।
भैया अरे यार तो R R S S RSS BJP के तमाम नेता रोज अखबार में एडवर्टीजमेंट देता है कि हमको हिंदू राष्ट्र बनाना है।
उन्होंने कैप्चर कर लिया सर। फिर कहते थी सर सर मैं भी पहले कहता था
हम भी कहते हैं जय श्री राम।
उनको सिर्फ़ सरकार बनानी है, कुछ नहीं करना, बस उनको सरकार बनानी, कच्छा पहन के सुबह सरकार के लिए काम करते।
मैं भी पहले कहता था सर 2014 से पहले
कितने हिंदू है जिनको खेल समझ में आ रहा है, हाथ उठाइए। जो हिंदू हो, हाथ उठाइए।
तो पहले समझ में आ गया था सर 2014 में जब आए थे सर 2014 से पहले क्या होता था ये कहते थे कि अगर आप सर 2014 के बाद ये है एक सेकंड।
नहीं, किसान तो पूरा देश है भाई। अच्छा एक बताइए, मैं तो कि, मैं किसान तो नहीं हूँ, मेरे पास तो ज़मीन भी नहीं, मैं तो मजदूर का बेटा हूँ, लेकिन खाना तो खाता हूँ।
सर एक बात कहनी
भैया जब महँगा होगा खाना तो हम कहाँ से लाएँगे? इसलिए हम तो हम तो पत्रकार हैं, हमको तो दिखाना है।
सर एक बात कहनी है।
मैं ये भी कहूँगा, शाखा में जो RSS वाले काम करते हैं वो सिर्फ़ BJP के लिए करते हैं। BJP जब सत्ता में नहीं होती,
अच्छा बताइए, कोई हिंदू संगठन किसानों के लिए आया? बजरंग दल, हिंदू वाहिनी, RSS संघ आया हो?
कोई नहीं आया सर वो तो एंटी नेशनल कह रहे हैं इनको।
आएँगे नहीं आएँगे नहीं नहीं।
BJP BJP जब सत्ता में होती है तब वो
नकली हिंदू हैं आप लोग।
सर 2014 से पहले हम गवर्नमेंट से क्वेश्चन पूछते थे। सर 2014 से
आइए, ये
वो हिंदू संगठन नहीं है वो BJP संगठन है। वो सीक्रेट BJP संगठन है। हिंदू संगठन बात यहाँ पे धर्म की रह ही नहीं।
एक बात कहनी है। सर 2014 से पहले अगर हम गवर्नमेंट से क्वेश्चन पूछते थे हम नेशनलिस्ट थे सर। 2014 के बाद क्वेश्चन पूछते हैं तो क्या कहते हैं? एंटी नेशनल भाई टुकड़े टुकड़े कहेंगे। सर ये पता नहीं चला होता क्या वो
तो कन्हैया को जब जेल भेजा गया था तो मज़ा तो लिए थे आप लोग।
नहीं सर मैंने नहीं लिया।
मैंने नहीं लिया मजा सर नहीं लिया मजा सर जो
अरे नहीं नहीं बिल्कुल सही कह रहे हो आप, बिल्कुल सही।
जेएनयू पर हमला हुआ तो मजा लिया गया है।
तो अब इनके समझ में नहीं आ रहा ना। अब ये मामला
मतलब बारी बारी से सबको लात पड़ रही है अब तो पेट पर लात पड़ रही
चुका है ओपोजिशन खत्म हो चुका है। अगर अपोजिशन कुछ बोलता है तो क्या बोलते हैं कि भाई ये एंटी नेशनल है। अगर आप
उनको बता देते हैं ये CONGRESS है ये आप पार्टी आप पार्टी का है समर्थक है।
देश में तो हर पार्टी को हक है ना राजनीति
सर ऑपोजिशन अब खत्म कर दी गई है ना अब तो चाल ही है ये कि ऑपोजिशन खत्म कर दो।
अच्छा अच्छा एक अच्छा एक बात बताइए अच्छा एक बात बताइए सरकार का सबसे बड़ा हथियार क्या है? पता है किसी अरे नहीं भाई नहीं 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 नहीं।
रिलीजन सर
सरकार के पास सबसे बड़ा हथियार है मीडिया। आपके पास मीडिया नहीं है।
नहीं, मीडिया तो हथियार है, लेकिन सरकार अपना जाल बिछाना चाहती है लोगों के बीच भूख, भय और भ्रम फैलाकर। इन तीन चीज के आधार पे वो राज करना चाहते हैं इस देश नहीं मिटने देंगे, डर भी नहीं वो मिटाएँगे और भ्रम फैलाते रहेंगे।
आज तो कर रही है मैडम।
तो ये नीति किसानों ने तोड़ी है।
सर कुछ
अब जो किसानों ने निडर होकर पूरे देश भर में जो रास्ते पर उतर, बिल्कुल बिल्कुल।
मैं खुद कि मुझे कब जेल भेज दिया जाएगा किसान आंदोलन
आज इस नए साल के पहले दिन पर बधाई देनी होगी सारे किसान भाइयों को कि उन्होंने उम्मीदों की बीज बोई है इस देश में।
मतलब डर आपको भी लगता था पहले मैडम?
नहीं, डर नहीं, मैं तो लड़ने वाली कार्यकर्ता हूँ। मैं तो लाई हूँ महाराष्ट्र के रायगढ़ जिले से, जो शिवाजी राजा का रायगढ़ है, और वहां से हमने अंबानी को, मैं भीमा कोरेगांव परिषद में ऑर्गेनाइजर थी और वहाँ, वहाँ जो हुआ है, रायगढ़ से हमने हटा दिया, भगा दिया रिलायंस को।
भीमा कोरेगांव हो रहा है वहाँ।
किसानों की ताकत पर रिलायंस को भागना पड़ा था। वो ज़मीन छीनने आए थे हमारी और वहाँ से भगा दिया किसानों ने एकजुट होकर। रिलायंस का नारा है कर लो दुनिया मुट्ठी में। किसानों ने कहा हम नहीं आने वाले आपकी मुट्ठी में। प्रधानमंत्री आते होंगे, सरकार आती होगी, लेकिन किसान का ईमान नहीं बिकने वाला।
आपको लगता है कि प्रधानमंत्री रिलायंस के मुट्ठी में है?
बिल्कुल है, ये तो साफ बात है, खुली खुली बात है। ये कौन नहीं जानता कि वो उनकी मुट्ठी में है। उनकी मुट्ठी से जो तो गिर रहा है प्रधानमंत्री के लिए, उसी के आधार पर वो चुनाव जीतना चाहते हैं।
प्रधानमंत्री तो कहते हैं कि 130 करोड़ भाई देश भाई, भा, जो देशवासी हैं वो हम सब हमारी मुट्ठी में है।
तो प्रधानमंत्री भ्रम फैला रहे हैं, मैं जो कह रही हूँ पहले से, ये भ्रम है।
आप भ्रम कैसे किस
वो, वो नौटंकी करेंगे, वो भेस बदलेंगे, वो फैंसी ड्रेस करेंगे, उससे जनता नहीं प्रभावित होने।
सर आंदोलन यहाँ पे चल रहा है और बात करते हैं महाराष्ट्र के किसानों से, आसाम के किसानों से, वहाँ से सर पूछते हैं कि छह हज़ार में क्या दिया,
आज की आज की डेट में, आज की आज की तारीख में ये सच है, आज की तारीख में ये सच है कि प्रधानमंत्री की मुट्ठी में बहुत जातियां और बहुत है, लेकिन
सर आपको भी बोला गया होगा
देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये लंगर चल रहा है। मैं इसलिए कहता हूं इस देश को बचाना पड़ेगा, ये भाईचारा बचनी चाहिए, तब ये देश बचेगा।
सर आपको भी बोला गया होगा सर आपको भी बोला गया होगा आपके कि आपके पास भी फंडिंग पाकिस्तान से आती होगी चाइना से आती होगी।
हम तो गरीब आदमी।
आपको भी बोला गया होगा।
सर एक बात मेरी सुन लीजिए सर।
ठीक है सर थैंक यू.
प्रधान आप कह रहे हैं आप सर सर आप कह रहे हैं आपका मैं यूट्यूब पे देखता रहता हूँ मैं बरेली ज़िले से बिलोंग करता हूँ मुझे योगी ने आंदोलन नहीं करने दिया मजबूरी में हमें यहाँ आना पड़ा है। और जो आप कह रहे हैं ना सर।
चालीस किसान शहीद हो चुके हैं, बहुत गमगीन माहौल है, लेकिन इस देश के लोगों में कितना मतलब कितनी ताकत है आप देखिए, पिछले चालीस दिनों से सड़कों पर लोग डटे हुए हैं। तो मैं अब लंबी बातचीत हो चुकी है, अब इस बात को मैं फिर कह रहा हूँ, इस देश को बचाइए, जाति और धर्म से बाहर निकलिए, और किसी का भी जायज़ मुद्दा हो, एक पत्रकार के तौर पे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, कोई भी अपने हक अधिकार के लिए अगर उसका मुद्दा जायज़ है तो उसके साथ खड़े होइए। इस देश के संविधान में लिखा हुआ है कि कोई भी अपने डेमोक्रेटिक राइट के लिए, अपने संवैधानिक अधिकार के लिए खड़ा होगा। आज स्थिति ये हो गई है कि न तो मीडिया, न जुडिशियरी, न ब्यूरोक्रेसी, न कॉलेज यूनिवर्सिटी, जो कहीं से भी सही की आवाज़ उठ, सोचिए सीबीआई का एक डायरेक्टर था, उसने सरकार के खिलाफ बोला, उसके हटा दिया गया। छात्र कॉलेज में बोल रहे हैं, उनको चोर कहा दिया जाता है। कोई पत्रकार हिम्मत करता है सवाल पूछने की, उसको नौकरी से निकलवा दिया जाता है। और स्थिति ये आ गई है कि पहले मुसलमान, फिर दलित, फिर पिछड़ा, और अब बारी किसानों की आ गई है। लेकिन किसानों ने इस देश को एकजुट तो किया है, हम जैसे पत्रकारों का भी डर कुछ खत्म हुआ है, लेकिन सरकार की नज़र सब पर है। जो गुजरात मॉडल है उसमें हर एक की रेकी की जाती है, लेकिन भारत बड़ा देश है। मुझे फिर मैं कह रहा हूँ, जब तक अगर संविधान सुरक्षित है इस देश में, हम सब के अधिकार सुरक्षित रहेंगे। कैमरामैन वैभव का कैमरा कैमरामैन वैभव के साथ SHAMBHU KUMAR Singh, National Dastak, Ghazipur border, Delhi.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएँ, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएँ। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।